दोस्तों यहाँ पे खराब CiBil Score मात्र 17 दिवस में जो है सही हो गया, हाई हो गया, लो था, ओवर ड्यू, फालतू फालतू अमाउंट, गलत एंट्री, रिपोर्ट करके Complaint करके सही कर लिया गया। इस वीडियो में आपको लाइव पीडीएफ प्रूफ दिखाएंगे, एकदम सब कुछ एकदम डिटेल्स आपको बताएंगे कैसे आप Complaint कर सकते हैं। अगर आपको जानना है तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना है, आधा नहीं देखना है। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर देना और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। चलिए हम आपको ले चलते हैं लैपटॉप के स्क्रीन पे, सब कुछ वहां पे आपको हम लाइव प्रूफ दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पे हम लैपटॉप के स्क्रीन पे आ चुके हैं और यहाँ पे आप लोग ये हमारे व्यूवर्स का डिटेल्स हमारे पास आया है। पहले मैं आपको बता दूं कि इन्होंने क्या बताया है, फिर मैं आपको पीडीएफ दिखाऊंगा। यहाँ पे ये हमको बताए हैं कि हमारा CiBil Score 703 था, जो कि मैंने जो है काफ़ी जैसे कि रिपोर्ट अपना चेक किए और मैंने जो है काफ़ी टाइम से मैंने इंक्वायरी किया था। कुछ हमारे सिबिल में ओवर ड्यू और हमारे कुछ कार्ड डिक्लाइन हुए थे, कुछ पेमेंट ऐसे थे, बट मैं सारी कुछ गलती नहीं किया था। फिर इसके बाद आप इन्होंने हमसे कुछ टाइम पहले, कुछ दिन पहले बात किया था। मैंने बोला वेट कर लो, आपका ऑटोमेटिक धीरे धीरे सही हो जाएगा। इन्होंने क्या किया कि सिविल ब्यूरो में इन्होंने डिस्प्यूट किया था, Complaint किया था, साथ में आरबीआई को भी टैग किया था और इनका CiBil Score 703 से ही नीचे जा रहा था। फिर 703 से इनका CiBil Score कितना हुआ है, चलिए मैं आपको पीडीएफ में दिखाता हूं ओपन करके। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इनका CiBil Score 703 है, 14/08/2022। इस, इस टाइम तक इनका CiBil Score इतना था। इस टाइम तक इनका पीडीएफ मेरे पास आया है, जो कि मैंने यहाँ पे इनके डिटेल्स को ब्लर किया है, पर्सनल इंफॉर्मेशन को। और यहाँ पे इनका आप लोग दिखा रहे हैं, इनका जो है हम यहाँ पे सॉरी थोड़ा वीडियो पुश करते हैं। तो यहाँ पे इनका मैं ये जो सिबिल था इसमें बयालीस इंक्वायरी आया है, कुछ अमाउंट ओवर ड्यू थे तो मैंने इस इंक्वायरी को काउंटिंग किया। इन्होंने सेम टाइम में यहाँ पे देख सकते हैं कि एक गैप नहीं किए हैं मंथ बाय मंथ, और इनकी इंक्वायरी सबसे अधिक 2021 में है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 2021 में काफ़ी सारे इंक्वायरी किए हैं। तो यहाँ पे इनका जो इंक्वायरी अब तक मैंने पूरा काउंटिंग किया, ये 42 इंक्वायरी है ओल्ड वाले पीडीएफ में, जो इनका CiBil 703 था। चलिए हम इनका न्यू पीडीएफ को ओपन करते हैं, उसमें आपको दिखाते हैं कि न्यू पीडीएफ में कितना इनका इंक्वायरी है और क्या सही हुआ है इनका।
तो यहाँ पे आप लोग ने अभी पिछला पीडीएफ देखा, अब यहाँ पे नया डेट देख लो, इकतीस जीरो आठ दो हज़ार बाईस। इनका समझो कि मात्र 17 से 18 दिवस के अंदर इनका सिविल अपडेट हो गया, 703 से 765 हो गया। सोचिए आप लोग देखिए, सेम कंट्रोल <clears throat> नंबर है, आप लोग मैचिंग मिला लीजिएगा जो कि अलग-अलग नहीं है। और इसके बाद जो है चलिए मैं एक बार इनका जो है ले चलता हूँ, इनके ब्यूरो था इंक्वायरी में कितना कम हुआ है और देखते हैं कितना इनका अब तक दूर किया गया है। इन्होंने डिस्प्यूट किया था यहाँ पे, तो अभी कुछ इनके जो है रिव्यू में चल रहे हैं। बाकी एक बार हम चलिए ले चलते हैं, जस्ट सेकेंड, थोड़ा सा मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, 40 पेज है यहाँ पे। दोस्तों यहाँ पे हम स्क्रॉल डाउन करके आ गए जो है नीचे, तो थोड़ा से ज़्यादा पेज था, यहाँ पे 40 था। अब यहाँ पे इनकी जो इंक्वायरी इंफॉर्मेशन मैंने अभी काउंटिंग किया, 42 इनका ओल्ड में था और इनका न्यू में 38 है, जो कि पूरा रिमूव नहीं किया गया क्योंकि इन्होंने जो हार्ड किया है, जो किया गया है रियल में, वो कभी रिमूव जल्दी होता नहीं है क्योंकि उसके लिए बहुत टाइमिंग लगता है और उसके लिए रिपोर्ट भी बनाना पड़ता है कि क्या है, क्या स्टेटस है, इसलिए होता जल्दी होता नहीं है। तो 4 इंक्वायरी इनका जो है, जो गलत था, रॉन्ग तरीके से आया था, वो इंक्वायरी रिमूव कर दिया गया। तो इनका न्यू वाले में 4 किया गया और ओल्ड में इनका जो है टोटल 42 था। और इनके कुछ लोन ओवर ड्यू थे, कुछ इनके आ, नहीं अमाउंट पेमेंट करने पर कुछ इनके लोन जो है एक्टिवेट थे, क्लोज करवा दिया इन्हें पूरा अमाउंट पे करके। तो ये सारे करने के बाद इनके सिबिल सही हो गए। दोस्तों इस तरीके से आपने सिबिल को देखो, इंक्वायरी अगर आपका करीबन 50 के नीचे है और आपका वो इंक्वायरी मल्टीपल है, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि इनकी जो इंक्वायरी है एक साल में बहुत अधिक नहीं किया गया है, इनका 2012 से है और 12 से आप देख सकते हैं इनका, तो इनकी इंक्वायरी 2012 से की गई है। बट जो है एक इसमें एक सिस्टम ये देखने को मिलता है कि इन्होंने मल्टीपल मंथ में ज़्यादा नहीं किए हैं, तो इनके 2012 से इतने इंक्वायरी ज़्यादा नहीं है, एक पीछे हिसाब से बहुत कम है। अगर आप कैलकुलेट करोगे तो इन्होंने काफ़ी अपने सिविल को मेंटेनेंस किया है। तो गलती हुई थी, इन्होंने क्या किया, डिस्प्यूट किया, Complaint किया और हो गया। तो अब आपको कैसे क्या करना है, पहले आपको सिविल का मेंबरशिप लेना है, डिस्प्यूट करना है। तब डिस्प्यूट करोगे तो आप सिविल ब्यूरो डायरेक्टली बैंक को या एनबीसी कंपनी को रिपोर्ट करेगी, बताएगी क्या आपने किया है कि नहीं किया है, उनकी तरफ से उसको पूरा क्लियर किया जाएगा और आपका 45 दिवस के अंदर आपको अपडेट किया जाएगा। साथ में आरबीआई को टैग करना है ईमेल के साथ, हिंदी इंग्लिश जो भी आपको आता है, डियर आरबीआई टीम, आपको हिंदी में जो भी आपको लिखना था लिख लीजिए। अपना आपने किसी का पेमेंट किया है, प्रूफ है, स्टेटमेंट है, लोन अकाउंट नंबर है, अपना mobile number, date of birth डाल के ईमेल में सेंड कर दीजिए, हंड्रेड परसेंट समाधान होगा और आपकी प्रॉब्लम को दूर किया जाएगा। तो इस तरीके से इनका सिविल इंक्रीज हुआ, आपने लाइव प्रूफ देखा और आप समझ चुके होंगे, क्योंकि मैं इनको मना किया था कि आप इंतजार करो आपका सिविल सही होगा। इनका आपने मेल पढ़ ही लिया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना, मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।